हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? I hope आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज मैं जिस मेडिसिन का रिव्यू करने जा रहा हूँ वह एक टेबलेट है, जिसे ज्वरनाशक एवं दर्द निवारक टेबलेट भी कहते हैं। इस टेबलेट का नाम कैलपोल है। यह आप सभी के द्वारा बहुत ही प्रचलित हुई टेबलेट है एवं मेडिकल शॉप का ऐसा कोई भी काउंटर नहीं होगा जहां पर यह टेबलेट उपलब्ध ना हो। बहुत ही फेमस ये टेबलेट है। मेडिसिन के रिव्यू को करते हैं स्टार्ट। इसके पहले करूंगा आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिल जाए और आप मेरा कोई भी वीडियो को मिस ना करें। आइए रिव्यू को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, टैबलेट का ब्रांड नेम है Calpol 500 mg tablet. इस टैबलेट को GlaxoSmithKline pharmaceuticals limited के द्वारा बनाया जाता है। अब बात करते हैं टैबलेट की संरचना के बारे में, यानी उसका कंपोजिशन। तो फ्रेंड्स, इसमें Paracetamol, जिसे एसिटामिनोफेन भी कहते हैं, 500 mg की मात्रा में उपलब्ध होता है। अब बात करते हैं मेडिसिन की प्राइमरी यूज की। तो यह मेडिसिन पेन रिलीफ यानी एनाल्जेसिक एवं फीवर यानी Antipyretic के रूप में इस्तेमाल की जाती है। फ्रेंड्स, यह मेडिसिन एल्कोहल के साथ यूज करने में अनसेफ है, यानी एल्कोहल के साथ में, एल्कोहल के आगे या एल्कोहल के पीछे इस मेडिसिन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। बात करते हैं इस मेडिसिन की बेस्ट प्राइस की। तो पंद्रह टेबलेट का एक स्ट्रिप पंद्रह रुपये का बाज़ार में उपलब्ध है, यानी पर टेबलेट वन रुपीज़। बात करते हैं कालपोल टेबलेट से संबंधित कुछ वैकल्पिक ब्रांड्स के बारे में। Friends, Dolo 500 mg tablet Micro Labs limited के द्वारा बनाया जाता है। Pyrigesic tablet East India pharmaceutical work limited के द्वारा बनाया जाता है। Molidance 500 mg tablet Abbott company के द्वारा बनाया जाता है। P 500 mg tablet Apex laboratories private limited के द्वारा बनाया जाता है एवं Mac fast 500 mg tablet Macleods pharmaceuticals private limited के द्वारा बनाया जाता है। अगर आपको कॉलपॉल टेबलेट नहीं मिलती तो आप इन ब्रांड में से कोई भी ब्रांड को सिलेक्ट कर सकते हैं। बात करते हैं टेबलेट कालपोल के प्रमुख इस्तेमाल के बारे में। फ्रेंड्स, Calpol 500 mg tablet का मुख्य इस्तेमाल दर्द एवं बुखार के लिए किया जाता है। इसका इस्तेमाल सिर दर्द, जोड़ों के दर्द, मांसपेशियों का दर्द या दांत के दर्द आदि स्थितियों को दूर करने के लिए भी किया जाता है।
अब बात करते हैं Calpol tablet का इस्तेमाल कैसे करना चाहिए। फ्रेंड्स, इस दवा को डॉक्टर के द्वारा निर्धारित खुराक एवं अवधि के लिए इस्तेमाल करना चाहिए। इसे साबुत निकलना चाहिए, इसे चबाना, कुचलना या तोड़ना नहीं चाहिए। Calpol 500 mg tablet को भोजन के साथ लेना अधिक बेहतर होता है। खाली पेट लेने पर यह मेडिसिन दुष्प्रभाव भी उत्पन्न कर सकती है। अब बात करते हैं Calpol tablet कैसे काम करता है। Friends, Calpol 500 mg tablet एक दर्द निवारक औषधि है। यह Antipyretic यानी बुखार को कम करने वाली दवा है। यह मस्तिष्क से उन केमिकल्स मैसेंजर्स को निकलने से रोकता है जिनकी वजह से दर्द या बुखार होता है। आइए अब बात करते हैं Calpol tablet से संबंधित चेतावनियों के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं अल्कोहल की। Calpol 500 mg tablet के साथ शराब का पीना सुरक्षित नहीं होता है, अतः tablet लेने के आगे या पीछे शराब का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अब बात करते हैं गर्भावस्था के दौरान क्या इस tablet को लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स, विभिन्न प्रकार की जो प्रयोग हुए हैं, अध्ययन हुए हैं, उनसे यह पता चला है 500 mg Calpol tablet को गर्भावस्था के दौरान इस्तेमाल करना सुरक्षित माना गया है। किसी भी प्रकार के दुष्प्रभाव नोटिस नहीं किए गए हैं। अब बात करते हैं स्तनपान के दौरान क्या Calpol tablet का इस्तेमाल करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, Calpol tablet 500 mg का स्तनपान के दौरान इस्तेमाल करना सुरक्षित पाया गया है। इंसानों पर प्रभाव एवं अध्ययन से यह पता चला है कि ना तो यह माँ के दूध में प्रवेश करता है और ना ही बच्चे को किसी तरह से नुकसान पहुंचाता है। बात करते हैं ड्राइविंग मोड की। तो फ्रेंड्स, Calpol 500 mg tablet के सेवन से आपकी गाड़ी चलाने या रिकॉग्निशन में किसी भी क्षमता पर कोई भी प्रकार का प्रभाव नहीं पड़ता है। बात करते हैं किडनी एवं लीवर से संबंधित बीमारियों के बारे में। तो अगर आपको किडनी या लीवर से संबंधित किसी भी प्रकार की बीमारी है तो आपको Calpol tablet सावधानीपूर्वक लेना चाहिए, क्योंकि यह मात्रा कुछ मात्रा में यह tablet हिपेटोटॉक्सिक एवं रीनल के लिए भी टॉक्सिन का कार्य करती है। अब बात करते हैं इस मेडिसिन से संबंधित पूछे जाने वाले कुछ प्रश्नों के बारे में। पहला प्रश्न है, क्या होगा यदि मेरा बच्चा Calpol लेने के बाद उल्टी कर देता है? इसका उत्तर है, यदि आपका बच्चा Calpol tablet या सिरप की खुराक लेने के बाद 30 मिनट से कम समय में उल्टी कर देता है तो उसे वही खुराक पुनः देनी चाहिए। यदि आपका बच्चा गोलियां या सिरप की एक खुराक के बाद 30 मिनट से अधिक समय तक उल्टी करता है तो आपको अगली सामान्य खुराक तक उसे दूसरी खुराक देने की आवश्यकता नहीं पड़ती है।
अगला प्रश्न है, कैलपोल लेने के बाद मेरा बच्चा कब बेहतर महसूस करेगा? जिसका उत्तर है, आमतौर पर Calpol tablet लेने के बाद लगभग आधे घंटे के बाद बेहतर महसूस होने लगता है। अगला प्रश्न है, मैं अपने बच्चे को कितनी बार कैलपोल दे सकता हूँ? जिसका उत्तर है, आपको केवल 24 घंटे में कैलपोल की अधिकतम चार खुराकें देनी चाहिए। दो खुराक के बीच में कम से कम चार से पाँच घंटे का अंतर होना चाहिए। अपने डॉक्टर से बात किए बिना आप अपने बच्चे को तीन दिन से अधिक समय के लिए कैलपोल का इस्तेमाल ना कराएं, क्योंकि यह एक हिपेटोटॉक्सिक मेडिसिन है और किसी भी प्रकार के दुष्प्रभाव लीवर में उत्पन्न कर सकती है। अगला प्रश्न है, क्या मैं अपने बच्चे को ठंड के लिए Calpol सिरप दे सकता हूँ? जिसका उत्तर है, बुखार से राहत देने के साथ साथ Calpol सर्दी से जुड़ी समस्याओं जैसे सिर दर्द और कान में दर्द के साथ ठंड को भी नियंत्रित करने में मदद करता है। हालांकि यह भरी हुई नाक एवं खांसी से राहत देने में मदद करता है, परंतु आपको इस प्रकार के इस्तेमाल के लिए अपने डॉक्टर से परामर्श अवश्य करना चाहिए। अगला प्रश्न है, क्या Calpol बच्चों को नींद से जगाता है? जिसका उत्तर है नहीं। Calpol आम धारणा के विपरीत बच्चों को नींद नहीं आती है, यानी इस टेबलेट या सायरप का आप साइड इफ़ेक्ट भी कह सकते हैं, जिसको लेने के बाद नींद आने में कमी महसूस की जाती है। अगला प्रश्न है, क्या बच्चों को के लिए Calpol सुरक्षित है? जिसका उत्तर है, यदि चिकित्सक के द्वारा निर्देशित के रूप में उपयोग किया जाता है तो Calpol tablet या सायरप बच्चों के लिए एक सुरक्षित औषधि है। अगला प्रश्न है, क्या Calpol एक एंटीबायोटिक है? जिसका उत्तर है नहीं, Calpol एक एंटीबायोटिक नहीं है। यह एक दर्द निवारक के रूप में इस्तेमाल की जाने वाली दवा है जो बुखार को भी कम करती है। यह उच्च मात्रा में बुखार को यानी अधिक तेज़ चढ़े हुए बुखार को भी कम करने में मदद करती है। अगला प्रश्न है, क्या मैं अपने बच्चे को Calpol एवं आइबुप्रोफेन एक साथ दे सकता हूँ? जिसका उत्तर है, आइबुप्रोफेन और Calpol सुरक्षित दर्द निवारक औषधियाँ हैं जो बच्चों को दिए जा सकते हैं। हालांकि दोनों को एक साथ इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। इसके बजाय यदि आपने अपने बच्चे को Calpol दिया है और फिर भी बुखार है या शरीर में दर्द है तो आप इसके बजाय आइबुप्रोफेन दे सकते हैं, जबकि वह अगली खुराक हो। अर्थात यदि अगर आपने अभी Calpol दिया है तो तुरंत आइबुप्रोफेन न दें, अगली खुराक का इंतज़ार करें एवं अगली खुराक में ट्रायल के लिए आइबुप्रोफेन को दिया जा सकता है।
क्या आइबुप्रोफेन और कैलपोल का कॉम्बिनेशन उपलब्ध है? तो फ्रेंड्स, मार्केट में कई प्रकार के कॉम्बिनेशन उपलब्ध हैं, जहाँ पर दर्द की अधिक प्रबलता होती है, वहाँ पर ऐसे कॉम्बिनेशन सेलेक्ट करना चाहिए जिसमें दर्द निवारक औषधि अधिक मात्रा में हो एवं Paracetamol भी एक निर्धारित मात्रा में हो। ऐसी औषधि दर्द पर अधिक प्रभावी रूप से कार्य करती है। तो फ्रेंड्स, ये था एक छोटा सा रिव्यू मेडिसिन Calpol के ऊपर। अब एक बात कहना चाहता हूँ, दवाओं से संबंधित यह विवरण सिर्फ आपकी जानकारी के लिए है। किसी भी दवा का सेवन करने से पहले डॉक्टर के सलाह अवश्य लें। सेल्फ मेडिकेशन न करें, यह हार्मफुल हो सकता है, घातक हो सकता है। बच्चों के मामले में ख़ास तौर से डॉक्टर को आपको प्रिस्क्रिप्शन के बिना मेडिसिन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। फ्रेंड्स, I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, कमेंट्स करें। प्लीज़ चैनल को प्रमोट करने में हेल्प करें। इस वीडियो में बस इतना ही। किसी अन्य टॉपिक के साथ बहुत जल्दी आपसे मिलूँगा। तब तक के लिए गुड बाय। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।